रोहित शेटी ने विशाल आदित्य सिंग को दिलाई बिग बॉस 13 की याद फ्राइंग पैन सीन हुआ रीक्रियेट टीवी रियालिटी शोग हतरों के खिलाडी सीजन 11 की शांदार शुरुआत हो गई है दूसरे एपिसोड में शो के होस्ट रोहित शेटी ने कंटेस्टेंट विशाल आदित्य सिंग को बिग बॉस 13 में हुआ मज़ेदार के सायाद दिलाया जब विशाल आदित्य सिंग की पिटाई मधिरुमा तुली ने फ्राइंग पैन से की थी शो के होस्ट रोहित शेटी ने एपिसोड के दोरान बताया कि वो विशाल आदितिय सिंग के लिए एक सर्प्राइज लेकर आये हैं सर्प्राइज के तौर पर रोहित शेटी ने विशाल आदिति सिंग को फ्राइंग पैन दिखाया जिसके बाद बिग बॉस 13 में हुआ वो किसा सभी कंटेस्टेंट्स को याद आया और सभी ठाहा के लगाने लगे उसी दोरान रोहित शेटी ने महक चहल को बुलाया और कहा तुम्हें मधुरीमा तुली बनकर विशाल आदिति सिंग पर इस फ्राइंग पैन को बरसाना है में किसी चीज का डर नहीं है बलकि अगर उन्हें दुबारा फ्राइंग पैन कहीं दिखा तो वो जरूर भाग जाएंगे ऐसे में ये कहा जा सकता है कि शो के दोरान मजाक मस्ती का सिलसिला जबरदस तरीके से चल रहा है और रोहित शेटी ने विशाल अदिति सिंग को बिग बॉस 13 के फ्राइंग पैन वाले किस्से की याद दिला दी है टीवी और इंटेटेन्मेंट से जुड़ी इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स के जरीए हम तक जरूर पहुचाएं